नमस्कार दोस्तों, Tech Scan के एक बिल्कुल नया फ्रेश और एक्साइटिंग एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों रिसेंटली पूरे भारत के अंदर आपको पता है कि jio के नेटवर्क का जो आउटेज है वो देखने के लिए मिला है। बहुत सारे जगह के अंदर jio के नेटवर्क आपको देखने के लिए नहीं मिल रहा था, वो तो एक अलग सेगमेंट है। लेकिन अगर मैं पर्टिकुलरली मुंबई सर्कल्स की बात करता हूँ तो पर्टिकुलरली मुंबई के अंदर 27 नवंबर से दो दिन आपको नेटवर्क आउटेज देखने के लिए मिला है। और यहाँ पर reliance jio कंपनी की तरफ से इसके अगेंस्ट इंक्वायरी बैठाया गया है और फाइनली जो कालपीठ है उनको यहाँ पर reliance jio कंपनी की तरफ से पकड़ा गया है। और क्या कुछ सिनेरियो यहाँ पर हुआ है 27 नवंबर से क्यों मुंबई के काफ़ी सारे जगह के अंदर आपको jio के कनेक्शंस देखने के लिए नहीं मिल रहे थे। ऑलमोस्ट 2500 ऐसे कस्टमर्स है जो मेनली कंप्लेन किया था, उसके अगेंस्ट पर क्या कुछ चीज़ें यहाँ पर हुआ है पूरा डिटेल्स बताऊंगा इस वीडियो के अंदर। और jio के साथ ऐसा क्यों बार बार हो रहा है, अगर आपको इसके बारे में जानना है तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए, बहुत सारी जानकारी इस वीडियो के अंदर आपको मिलने वाला है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों ऑलमोस्ट 2500 ऐसे कस्टमर से जिनकी तरफ से मेनली ये कंप्लेन किया गया था कि jio का नेटवर्क उनको नहीं मिल रहा है, ना मोबाइल फ़ोन के नेटवर्क मिल रहा है, ना मेनली जो फाइबर कनेक्शन से वहाँ पर नेटवर्क मिल रहा है। और इसके पीछे का जो मेन कारण है, jio के एक एम्प्लॉय जो ऑप्टिकल फाइबर केबल है उसे इंटेंशनली काट कर दिया था। उनका जो ट्रांसफ़र है वो गोरेगांव से बोरीवली के अंदर कर दिया गया था, जिससे वो बिल्कुल भी खुश नहीं था। और इसी कारण से reliance jio के जो ऑप्टिकल फाइबर केबल है वो डिफरेंट जगह के अंदर वो काट करने लगे और इसी कारण से reliance jio के जो कस्टमर्स है उन्हें इतना दिक्कत का सामना करना पड़ा। ऑलमोस्ट दो दिन तक नेटवर्क आउटेज के बाहर था reliance jio. हालांकि ये जो पर्टिकुलर एम्प्लॉयज़ है इसका नाम रिवील नहीं किया गया और reliance jio की तरफ से इस एम्प्लॉय के अगेंस्ट जो लीगल एक्शन है, मतलब जो एफआईआर है वो यहाँ पर दर्ज किया गया है। लेकिन ये जो एम्प्लॉयज़ है जो reliance jio के इस पर्टिकुलर डिसीजन से खुश नहीं थे, जो उनके जो ट्रांसफर यहाँ पर किया गया है बोरीवली के अंदर, उससे वो खुश नहीं थे, जिसके कारण से वो फ्रस्ट्रेशन पर आकर मेरे लिए काम कर लिए। सबसे पहले 27 नवंबर 2022 शाम के साढ़े चार बजे फर्स्ट कंप्लेन जो है वो reliance jio के पास आते हैं। कुछ कस्टमर्स यहाँ पर कंप्लेन करते हैं कि हमारे यहाँ पर नेटवर्क बिल्कुल भी नहीं आ रहा है। उसके बाद जो इंक्वायरी वो बैठा जाता है कि कहाँ कुछ क्या कुछ प्रॉब्लम्स हुआ वो यहाँ पर देखा जाता है और फाइनली पता चलते हैं कि ये पर्टिकुलर एम्प्लॉय जो है वो ऑप्टिकल फाइबर को ही काट दिया है। इससे पहले भी इस तरह का घटना घटा है, एयरटेल जैसे कंपनी के साथ घटा है, reliance jio कंपनी के साथ भी घटा है और उनके अगेंस्ट लीगल एक्शन लिया गया है और फाइनली मुंबई के अंदर भी ऐसा चीज़ देखा जा रहा है। दोस्तों सबसे पहले ये जो चीज़ नोटिस किया गया था वो सत्ताईस नवंबर को ही किया गया था गोरेगांव के अंदर, जहां पर राजेंद्र मोहते जो सीनियर टेक्नीशियन है उनको ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दिया गया था कि क्या कुछ चीज़ हुआ है वो आप फाइंड आउट करो और उनकी तरफ से ये फाइनल स्टेटमेंट दिया गया है। लेकिन उसके एक दिन के बाद जवाहर नगर गोरेगांव के अंदर भी सेम चीज़ देखने के लिए मिला है, तो वही सेम एम्प्लॉय ये पर्टिकुलर काम किया है, जिसकी वजह से reliance jio का नेटवर्क आउटेज हमें देखने के लिए मिला है।
तो ऐसा चीज़ बार बार क्यों हो रहा है? देखिए, reliance jio एक बहुत ही बड़ा कंपनी है, उनके एम्प्लॉयज़ का जो मेंटल कंडीशन है वो reliance jio ठीक तरीके से समझ नहीं पा रहा है। हो सकते हैं कि उनका कोई मेंटल प्रॉब्लम हो सकते हैं, क्योंकि इतने सारे एम्प्लॉयज़ काम करते हैं, उसमें से एक दो एम्प्लॉयज़ इस तरीके का चीज़ कर रहे हैं। तो सबसे पहले इस तरीके का चीज़, क्योंकि इंटरनेट कनेक्शन जो है वो आज के डेट के अंदर काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। कुछ टाइम के लिए अगर इंटरनेट आउटेज हो जाते हैं तो बहुत बहुत बड़े बड़े कंपनीज है जो मेनली reliance jio के इंटरनेट को यूज़ करते हैं। तो वैसे एक टाइम के अंदर वो सारे कंपनी का कितना ज़्यादा लॉस हो सकते हैं, एक बार आप सोच कर देख सकते हैं। तो इंटरनेट कनेक्शन एक इंटीग्रल पार्ट है, तो ऐसे एक इंपॉर्टेंट चीज़ को इस तरीके से इंटरप्ट करना ये बिल्कुल भी सही चीज़ नहीं है। तो reliance jio कंपनी के लिए ये पर्टिकुलर चीज़ के बारे में और भी ज़्यादा टेक केयर करना चाहिए, क्योंकि जो एम्प्लॉयज़ है वो इस तरीके का काम कर रहे हैं, बिल्कुल भी सही चीज़ नहीं है। फाइनली हमें पता चल पाया कि क्यों मुंबई के अंदर मेनली दो दिन के लिए नेटवर्क आउटेज यहाँ पर हो गया था। फिर भी reliance jio की तरफ से इस चीज़ को पब्लिश किया गया है, यही काफ़ी अच्छी बात है कि reliance jio कंपनी अपने कस्टमर्स का सुनते हैं और इस तरीके का प्रॉब्लम jio के अंदर हुआ है, जिस वजह से देखते हैं कि बाद में क्या कुछ कंपटीशन कस्टमर्स को दिया जाता है। क्योंकि इससे पहले जब नेटवर्क आउटेज हुआ था तो दो दिन के लिए फ्री सर्विस jio की तरफ से दिया गया था। अभी फाइनली देखते हैं कि अभी क्या कुछ चीज़ दिया जाता है। तो इस तरह अपडेट्स हमारे पास निकल के आ रहा था, छोटा सा वीडियो बनाकर आपको बता दिया। अगर वीडियो पसंद आए, कुछ नई जानकारी मिला तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को SBIRE करके पास में बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो डेली बेसिस देखने के लिए। Thanks for watching, bye and take care. आपसे फिर से मुलाकात होगी ऐसी कोई नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा।